नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
खदान लीज मामले में मुख्यमंत्री ने जवाब के लिए मांगा 30 दिन का वक्त। खदान लीज मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चुनाव आयोग से जवाब के लिए वक्त मांगा है। सूत्रों के मुताबिक मुख्यमंत्री ने 30 दिन का वक्त मांगा है। सीएम की तरफ से ये बताया गया है कि मां की बीमारी की वजह से वो नोटिस का अध्ययन नहीं कर पाए हैं। मां के इलाज के सिलसिले में हैदराबाद में रहने के चलते उन्हें समय नहीं मिला। बता दें कि चुनाव आयोग ने इस मामले में हेमंत सोरेन को नोटिस भेजकर 10 मई तक अपना पक्ष रखने को कहा था। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर आरोप है कि उन्होंने मुख्यमंत्री रहते अपने नाम पर खनन पट्टा आवंटन कराया है। चुनाव आयोग ने इस मामले में बीते तीन मई को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को नोटिस भेजा है। आसनी चक्रवाती तूफान का असर बंगाल की खाड़ी में दिखना शुरू हो गया है। मौसम विभाग के अनुसार उड़ीसा, बंगाल और आंध्र प्रदेश में तूफानी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही 10 मई को 125 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का भी पूर्वानुमान किया गया है। इस दौरान तेज बारिश की भी संभावना है। तूफान का असर उड़ीसा के साथ साथ बिहार, Jharkhand, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, आंध्र प्रदेश समेत कई राज्यों में देखने को मिल सकता है। इन राज्यों में भी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि दक्षिणी अंडमान निकोबार द्वीप समूह से उठा चक्रवाती तूफान आज उड़ीसा के समुद्री तटों से टकरा सकता है। पंचायत चुनाव प्रथम चरण की तैयारी पूरी, चौदह को मतदान। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के पहले चरण का मतदान 14 मई को होगा। जिला प्रशासन ने इसकी तैयारी लगभग पूरी कर ली है। चुनाव जिला परिषद, पंचायत समिति सदस्य, मुखिया एवं वार्ड सदस्यों के लिए हो रहा है। बता दें, पहले चरण में रांची जिले के बुड्डू, राहे, सोनाहातू एवं तमाड़ प्रखंड में चारों पदों के लिए वोट डाले जाएंगे। चुनाव मैदान में खड़े आठ सौ अट्ठासी प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला दो लाख तैंतालीस हजार दो सौ पैंतीस मतदाता करेंगे। इसमें तीन मतदाता ट्रांसजेंडर भी हैं। बता दें, महिला मतदाताओं की संख्या एक लाख इक्कीस हजार चार सौ पंद्रह है। Jharkhand टीम ने आंध्र प्रदेश को दस जीरो से हराकर क्वार्टर फाइनल में। भोपाल में चल रही सीनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी प्रतियोगिता में Jharkhand की टीम ने अपने दूसरे मैच में आंध्र प्रदेश की टीम को दस जीरो से पराजित कर क्वार्टर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। इस जीत के साथ ही Jharkhand अपने ग्रुप ई में शीर्ष पर रहा। Jharkhand की टीम अभी तक प्रतियोगिता के अपने दो मैच में कुल छियालीस गोल कर चुकी है। प्रमीला सोरेंग, रानी टोपो, रोशनी डुगडुग ने दो दो गोल किए हैं। वहीं सुभाषी, बेतन डुगडुग, फुलमनी भेगरा और एडिलिन बागे ने एक एक गोल किए हैं।
जैक बोर्ड ग्यारहवीं की गणित की परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक की ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा का गणित विषय का प्रश्न पत्र लीक होने का मामला सामने आया है। गणित की परीक्षा सोमवार को पहली पाली में हुई। इसका प्रश्न पत्र यूट्यूब पर रात को ही अपलोड कर दिया गया था। परीक्षा केंद्रों में इस वीडियो से प्रश्न पत्र मिलान किया गया तो लीक होने की पुष्टि हुई है। परीक्षा केंद्रों में कई छात्रों ने कहा कि उन्हें इस विषय की जानकारी नहीं थी, लेकिन जब वह परीक्षा देकर बाहर आए तो प्रश्न पत्र लीक होने का पता चला है। उन्होंने कहा कि बहुत से केंद्र पर इसका फायदा अन्य छात्रों ने उठा लिया होगा। छात्रों ने परीक्षा रद्द करने की भी मांग की है। बाबा बैद्यनाथ मंदिर प्रांगण में निर्माण पर भड़के पूर्व मंत्री के एन झा। बाबा बैद्यनाथ मंदिर प्रांगण में निर्माण कार्य कराए जाने पर पूर्व मंत्री वरीय कांग्रेस नेता के एन झा ने नाराजगी जताई है। सांसद निशिकांत दुबे ने भी झा का समर्थन किया है। झा ने डीसी पर मनमानी का आरोप लगाते हुए कहा है कि डीसी बाबा मंदिर के कस्टोडियन हैं, मालिक नहीं। अपनी मर्जी के अनुसार बगैर लोगों को विश्वास में लिए परंपरा से खिलवाड़ कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बाबा बैद्यनाथ मंदिर प्रांगण को पिंजरा बना दिया गया है। पुलिस कंट्रोल रूम अलग से बनाने पर भी आपत्ति जताई है। इधर सांसद निशिकांत दुबे ने भी बाबा मंदिर में परंपरा के विरुद्ध निर्माण कार्य का विरोध किया है। पूजा सिंघल की गिरफ्तारी के लिए राजभवन के सामने धरना। Jharkhand की पावरफुल और तेज तर्रार आईएएस पूजा सिंघल के खिलाफ चल रही ईडी की कार्रवाई मामले में राजनीति और भी तेज हो गई है। अब पूजा सिंघल को गिरफ्तार करने मांग उठने लगी है। रांची में राजभवन के सामने इसे लेकर सोमवार धरना दिया गया। Jharkhand यूथ एसोसिएशन के बैनर तले युवाओं ने एक दिन का धरना दिया। एसोसिएशन के कार्यकर्ता राज्य की खनन सचिव पूजा सिंघल की गिरफ्तारी के लिए दबाव बनाने की रणनीति के तहत धरना पर बैठे। दिव्यांग बच्चे को फ्लाइट में जाने से रोका। दिव्यांग बच्चे को इंडिगो एयरलाइंस में जाने से रोकने के मामले में उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कड़ी कार्रवाई की चेतावनी दी है। सोमवार को रांची हवाई अड्डे पर इंडिगो एयरलाइंस की एक उड़ान में परिवार के साथ आए निःशक्त बच्चे को विमान में सवार होने से रोक दिया। इसके बाद यात्री ने मामले को सोशल मीडिया पर साझा कर दिया, जिससे बड़े पैमाने पर लोगों में आक्रोश व्याप्त हो गया है। Jharkhand के 22 लाख घरों तक पहुंचाना है नल से जल। केंद्र सरकार द्वारा संचालित जल जीवन मिशन के तहत चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में Jharkhand के 22 लाख घरों तक नल से जल पहुँचाने का लक्ष्य रखा गया है। हालाँकि वित्तीय वर्ष का एक माह से अधिक समय गुजर जाने के बावजूद पेयजल की एक भी नई योजना पर काम शुरू नहीं हो पाया है। बता दें, जल जीवन मिशन के तहत वर्ष 2024 तक राज्य के उनसठ पॉइंट दो तीन लाख घरों तक नल से जल पहुँचाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, लेकिन अब तक सिर्फ ग्यारह पॉइंट छः नौ लाख घरों तक ही पाइपलाइन से पानी पहुँचाया जा सका है।
11 मई को नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज के विरोध में मानव श्रृंखला। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज की अधिसूचना रद्द करने की मांग को लेकर 11 मई 2022 को ग्रामीण मानव श्रृंखला बनाकर विरोध जताएँगे। इस मानव श्रृंखला का आयोजन केंद्रीय जनसंघर्ष समिति लातेहार और गुमला की ओर से किया जा रहा है। बता दें कि इससे पूर्व फायरिंग रेंज का विरोध जताते हुए लोगों ने रांची की पदयात्रा भी की थी। समिति के सचिव जेरोम जेराल कुजूर ने बताया कि नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज को रद्द कराने की मांग को लेकर 11 मई की सुबह 9 से 11 बजे तक प्रभावित जिलों के मुख्य मार्गों में मानव श्रृंखला बनाकर विरोध दर्ज किया जाएगा। एडीजी अनुराग गुप्ता 26 महीने बाद निलंबन मुक्त। Jharkhand कैडर के 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी अनुराग गुप्ता को राज्य सरकार ने 26 महीने के बाद निलंबन मुक्त कर दिया है। उन्हें राज्य सरकार ने 14 फरवरी 2020 को निलंबन किया था। उन पर राज्यसभा चुनाव में एक पार्टी विशेष के पक्ष में वोट देने के लिए बड़का गाँव की तत्कालीन विधायक को धमकाने का आरोप था। उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई भी चली थी, जिसमें उन्हें क्लीन चिट मिल गई थी। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी है। जारी अधिसूचना के अनुसार निलंबन अवधि के संबंध में उनके विरुद्ध संचालित विभागीय कार्रवाई के फलाफल के आधार पर सरकार आगे का निर्णय लेगी। फिलहाल उन्हें विभाग में योगदान देने का आदेश जारी किया गया है। चतरा में पंचायत चुनाव पर रोक से Jharkhand हाईकोर्ट का इनकार। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में जिला परिषद सदस्य के निर्वाचन को रद्द करने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने चतरा में चुनाव पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। अदालत ने कहा है कि चुनाव की प्रक्रिया चल रही है, ऐसे में अदालत अब इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। अदालत ने इस मामले में राज्य निर्वाचन आयोग और सरकार से जवाब मांगा है। इस मामले में चार सप्ताह बाद सुनवाई होगी। इस संबंध में अनिता कुमारी ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। ट्रेन में धनबाद से साथ चढ़े लड़का लड़की को आरपीएफ ने पकड़ा। घर से भागे एक प्रेमी जोड़ा को आरपीएफ बानो द्वारा रेस्क्यू किया गया है। लड़की और लड़का घर से भागकर धनबाद एलएलपी एक्सप्रेस में सवार हो गया, जिसकी सूचना आरपीएफ को मिली। आरपीएफ बानो के उप निरीक्षक वीपी यादव, स्टाफ शशि कुमार, एके यादव व महिला स्टाफ प्रियंका कुशवाहा ने त्वरित कार्रवाई करते हुए बानो स्टेशन पर ट्रेन के पहुँचते ही खोजबीन शुरू की। बाबूलाल मरांडी की विधायकी खतरे में। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी की विधायकी पर खतरा मंडरा रहा है। अब स्पीकर न्यायाधिकरण इसी बिंदु पर सुनवाई करेगा कि उसकी सदस्यता बरकरार रहेगी या समाप्त कर दी जाएगी। सोमवार को दल बदल के मामले में दोनों पक्षों को सुनने के बाद प्रारंभिक आपत्ति को अस्वीकार कर दिया गया है। इस मामले में मेरिट पर सुनवाई होगी।
रुपेश हत्याकांड की हो सकती सीबीआई जांच। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एसके द्विवेदी की अदालत में हजारीबाग में उन्मादी भीड़ द्वारा रुपेश पांडे की हत्या मामले की सीबीआई जांच की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने पूछा है कि क्यों नहीं इस मामले की जांच सीबीआई द्वारा सौंप दी जाए। इस मामले में अगली सुनवाई 16 जून को होगी। इस संबंध में रुपेश की मां उर्मिला देवी ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। गढ़वा में निर्विरोध जीते 31 वार्ड सदस्य। त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन 2022 के तीसरे चरण के चुनाव में पंसस, मुखिया व वार्ड सदस्य पद के लिए चुनाव मैदान में किस्मत आजमाने वाले अभ्यर्थियों के बीच सोमवार को संबंधित निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा चुनाव चिन्ह आवंटित किया गया। बता दें, श्री बंशीधर नगर प्रखंड के विभिन्न पंचायतों के निर्विरोध निर्वाचित इकतीस वार्ड सदस्यों के बीच निर्वाची पदाधिकारी सह बीडीओ श्रवण राम ने प्रमाण पत्र भी वितरित किया है। Ranchi के शराब दुकानों में बियर की किल्लत। Jharkhand में चार दिनों से शराब और बियर सरकार बेच रही है। सप्लाई से लेकर दुकान खोलने तक की पूरी सिस्टम बनाई गई है। पूरी व्यवस्था बनाने के नाम पर तीन दिनों तक राजधानी Ranchi सहित पूरे प्रदेश में शराब की दुकानें बंद रही। बता दें, दुकान खुले तो ग्राहक ने राहत की सांस ली, लेकिन दो दिनों में ही अव्यवस्था फैल गई है। राजधानी Ranchi में 180 विदेशी शराब की दुकानें हैं। अधिकतर दुकानों में बियर का टोटा है। एक तो गर्मी में बियर की खपत अपेक्षाकृत बढ़ जाती है, वहीं दूसरे आपूर्ति में खामी के कारण शराब के शौकीन को बार का रुख करना पड़ रहा है। बता दें, सरकारी एजेंसी द्वारा अभी फिलहाल एक दो चुनिंदा कंपनी के ही बियर आपूर्ति किए जा रहे हैं। बच्चों में अब टोमेटो फीवर का खतरा। कोरोना वायरस की चौथी लहर के बीच बच्चों को निशाना बनाने वाला टोमेटो फीवर आ गया है। बता दें, केरल में टमाटर फ्लू या टमाटर बुखार के बयासी मामले दर्ज किए गए हैं। यह बीमारी पाँच साल से कम उम्र के बच्चों को होती है। पहले से ही परेशान अभिभावकों के लिए बुरी खबर है। बता दें, कोरोना के नए नए वेरिएंट के खतरे के बीच केरल ने टमाटर फ्लू या टमाटर बुखार के बयासी मामले दर्ज किए हैं। हालाँकि Jharkhand या देश के दूसरे राज्यों में अभी टमाटर फीवर के मरीजों की पुष्टि नहीं हुई है। Jharkhand में 10 से 13 तक बारिश। मौसम केंद्र Ranchi के अनुसार 10 से 13 मई तक राज्य के कुछ इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश का पूर्वानुमान है। इसके तहत राज्य के मध्य भाग Ranchi के अलावा बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़, दक्षिणी भाग पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां व सिमडेगा और उत्तरी भाग देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज जिले के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है।
वोटिंग के दिन सील रहेंगी Jharkhand की सभी सीमाएँ। पलामू के प्रमंडलीय आयुक्त डॉक्टर जटाशंकर चौधरी ने पंचायत चुनाव के दौरान सीमावर्ती अंतर्राज्यीय जिलों व प्रमंडल के पदाधिकारियों को समन्वय स्थापित करते हुए अंतर्राज्यीय सीमा पर विशेष निगरानी व सतर्कता बरतने का निर्देश दिया है। आयुक्त सोमवार को पलामू जिला समाहरणालय के सभागार में प्रमंडल के तीनों जिले पलामू, गढ़वा और लातेहार के साथ ही सीमावर्ती राज्य यूपी, बिहार व छत्तीसगढ़ से लगे जिलों के आला अधिकारियों के साथ बैठक कर चुनावी तैयारियों के मद्देनजर विधि व्यवस्था की समीक्षा कर रहे थे। बता दें, Jharkhand में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत प्रथम चरण का मतदान 14 मई को होना है। धन्यवाद।